बुधवार को कैबिनेट की बैठक में मोदी सरकार ने शिक्षा नीति पर फैसला किया। साथ ही कैबिनेट बैठक में लिए गए फैसलों की जानकारी केंद्रीय मंत्री prakash javdekar ने एक press Conference में देते हुए कहा कि पीएम मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में नई शिक्षा नीति को मंजूरी दी गई है। चौदह साल से शिक्षा नीति में परिवर्तन नहीं हुआ था। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि सरकार ने शिक्षा नीति को लेकर दो समितियां बनाई थी, एक टीएसआर सुब्रमण्यम समिति और दूसरी डॉक्टर के कस्तूरी रंगन समिति बनाई गई थी। नई शिक्षा नीति के नई शिक्षा नीति में कई बदलाव किए गए हैं, जिसके अंतर्गत पांचवी तक के छात्रों को मातृभाषा, स्थानीय भाषा और राष्ट्रभाषा में ही पढ़ाया जाएगा। बाकी सब्जेक्ट चाहे वो english ही क्यों ना हो, एक सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ाया जाएगा। साथ ही अब स्टूडेंट को सिर्फ 12वीं की बोर्ड परीक्षा देनी होगी, जबकि इससे पहले दसवीं की परीक्षा भी बोर्ड की होती थी, जो अब नहीं होगी। नवीं से लेकर बारहवीं क्लास तक सेमेस्टर में परीक्षा होगी। स्कूल की शिक्षा को five plus three plus three plus four के तहत पढ़ाया जाएगा। शिक्षा नीति के तहत कॉलेज के कई नियमों में भी बदलाव किया गया है। कॉलेज की डिग्री 3 और 4 साल की होगी, यानी कि ग्रेजुएशन के पहले साल पर सर्टिफिकेट, दूसरे साल पर डिप्लोमा और तीसरे साल में डिग्री मिलेगी। 3 साल की डिग्री उन लोगों के लिए है जिन्हें हायर एजुकेशन नहीं लेना है। हायर एजुकेशन करने वालों को 4 साल की डिग्री लेनी है। 4 साल की डिग्री करने वाले स्टूडेंट एक साल में एमए कर सकेंगे। साथ ही अब स्टूडेंट्स को एमफिल नहीं करना होगा, बल्कि एमए के स्टूडेंट अब सीधे पीएचडी कर सकेंगे। Multiple entry through back of credit के तहत छात्र को फर्स्ट एंड सेकेंड ईयर के क्रेडिट डिजी लॉकर के माध्यम से क्रेडिट रहेंगे, जिससे कि अगर छात्र को किसी कारण ब्रेक लेना है और एक फिक्स टाइम के अंतर्गत वो वापस आता है तो उसे फर्स्ट और सेकेंड ईयर रिपीट करने को नहीं कहा जाएगा। छात्र के क्रेडिट एकेडमिक क्रेडिट बैंक में मौजूद रहेंगे। ऐसे में छात्र उसका इस्तेमाल कर अपनी आगे की पढ़ाई कर सकता है। बता दें कि मानव संसाधन मंत्रालय को फिर से शिक्षा मंत्रालय के नाम से जाना जाएगा। साल 1985 में इसका नाम बदलकर मानव मंत्रालय कर दिया गया था। पहले मंत्रालय का नाम शिक्षा मंत्रालय ही था। आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।